आज हम आपको अजमेर में काम कर रहे कॉर्पोरेट घहरानों की हकीकत बताने जा रहे है एक ऐसी हकीकत जिससे सोता हुआ अजमेर रोज रूबरू होता है लेकिन कुमकर्णी नीन सोया अजमेर कभी अपने अधिकारों के लिए लड़ा ही नहीं जी हां ये सच है चलिए अजमेर करने गए थे तो क्या किसी स्टोर ने बैग देने के लिए पैसे लिए थे और क्या वो बैग कुछ इस फिरकार के थे तेना तो फिर आपने क्या पैसे दिए बैग लिया और चल दिए बिलकुल विज्ञापन एजेंट की तरह है लेकिन आपको पता है ये सब आपके अधिकारों का हनन है चलिए अब आपको बताते हैं कि शहर में कौन-कौन से स्टोर्स आपके अधिकारों का हनन हर रोज करते हैं और आप भी अपना समय कीमती बताकर अपने अधिकारों का हनन हर रोज खुशी-खुशी करवाते हैं MPTV इंडिया की टीम ने शहर में D-Mart, Vishal Megamart, V-Mart, Max, Pentaloons, Reliance Trend, Big Baja जैसे कई नामचीन स्टोर्स में जाकर परताल की जहां जाने पर कई चौकाने वाले राज सामने निकल कर आए चलिए देखिए क्या हुआ राशी जब आप D-Mart गए तो जो मैनेजर गोपे शर्मा थे उनसे क्या बादचीत हुई आपके इन केरी बैक्स को लेकर क्या स्थती डीमाट में शुषिल देखो हम जासे यह ना डीमाट गए उनके पास में पूछने के लिए कि आप केरी बैक देते हैं कि नहीं देते हैं तो उसकी चार्ज इस लेते हैं कि नहीं तो वह अपनी बात को ना बताते हुए दूसरी चीज़ों पे बात कर लगए कि हम अना अजमे के लिए उ यह उनको पूरी पता था कि उनकी कमपनी इस तरह के चीज़े गलत कर रही हैं तो हमारे सवालों का जबाब ना देकर वो दूसरी चीज़ों में हमें उल्जाने की बाते करने लगए कि हम अजमेर के लिए बहुत कुछ करते हैं तो मैंने पूछ भी लिया कि आप अजमेर के अजमेर के अंदर कहा ता कि आम पर्यावरान का ध्यान में रखते हैं इसलिए हम इसा-सा करते हैं उसके इसमें काम करते हैं सोचल रिस्पॉंसिबिल्टी डीमाट ने गिनाना शुरू कर दी अजा कितने वक्त तक आप डीमाट में बैठे रहे और मैनेजर ने एक लेटर ज इसमें को यहां से वहां स्टोर के अंदर गुमाया है मतलब करीब एक सी डेड़ गंट अवारा पूरा उनने लिया उसके बाद में ही चार लाइन लिखने में उनको बहुत टाइम लगा और दीमाट क्या करी बैग देता है इस तरह के के बिलकुल दीमाट इस तरह के करी बै कि आता है तो उसके पूछा जाता है उसकी कॉलिटी भी शायद इतनी अच्छी नहीं है उसके किलाब पहले भी हमने कम्डेंट कर चुके हैं और वो कैरी बैग आपको देते हैं और उसके उपर एक उनका अच्छा सा डीमाट का लोगो लगा रहा हुता है उसका प्रचार कर करते हैं हम यानि कि हर ग्राकों को विग्यापन का एजेंट बना दिया डीमाट वालों ने बिल्कुल तदे कि डीमाट के लिए मैं आपको सबसे खास बार बतायता हूं कि डीमाट को जो कंजूमर एक्टिविस्ट हैं तरून अगरवाल उन्होंने उब्वक्ता सरक्षण मं अजमेर के अंदर एक याची का परिवाद एक दायर किया और परिवाद दायर करने के बाद शुकरवार को डीमाट को नोटिस जारी हुआ है इनी बैगों के लिए ये एक तरकी की सिवा जो व्यापारी को देनी है जो डीमाट को देनी है इसके लिए नोटिस जारी हुआ है इसका जब फैसला आएगा तो हम फैसला भी आपको बताएगे कि D-Mart के ओपर क्या जुर्माना लगा है या अधालत ने उसके लिए क्या काया अगला देखिए आप अगला मैं आपको लेकर चलता हूँ बिग बाजार में जो अजमेर के सिटी स्कुएर मॉल में स्थित बिग बाजार है जहां पर हमारे केमरे अलाउड नहीं है वहां पर हर कंपनी ऐसे बोल देती है कि आप नहीं दिखा सकते हैं अगर जहां तक हमारे केमरे अगर गुषने लग जाए जाने लग जाए camera अगर वहां कि अगर हकीकते दिखाने लग जाए तो बड़ा ताजूब होगा और शायद बोकता मंच को भी सोचने पर मजबूर होना पड़ जाएगा किस तरीके से बोकताओं का हनन हो रहा है यह अशीज इतना बड़ा बैग अपला है यह देखिए बैग यह थोगा सब आशीज पकड़के दिखाईए यह बैग है बिग बाजार तिंग फ्यूचर थिंग गरिन बहुत अच्छा था सोचल मैसेज एक दे रहे हैं बिग बाजार वाले अशीज बिग बाजार जवाब गए तब क्या हुआ बिग बाजार की कहानी बिग बाजार में यह जाकर हमने डायरेक्ट परचेस किया है शुशील यह बैग हमने परचेस किया है और सकी कॉस्ट 20 रुपीज पर बैग यानि आप हमसे 20 रुपे ले रहे हैं और उसके बाद में आपको फिर विग्यापन एजेंट बिग बना दिया गया है जो 20 रुपीज का बैग लेकर ह तरेंगे एक एजेंट की तरह हैं और उसके भी वो चार्जेस ले रहे हमसे तो बड़ा मजाकी वाली बात हो गई शुशील इसको भी आपसे चार्ज ले रहा है इसको भी कंजूमर अदालत में हमारे जो सयोगी तरून अगरवाल है वो लेकर जाएंगे बिल हमारे पास है डी मार्ट का बिल भी डी मार पास एक लैटर है इस लैटर के आधार पर हम कंजूमर कोट में जाएंगे इसी बिक Bazar के थेले का और बिलो को लेकर हम जाएंगे इसके रेट आशिश मेरे सयोगी ने आपको बताईए मैं आपको अगले लेकर चलता हूँ यह है Max Max Fashion Max Fashion भी आप गए यह स्टोर भी City Square Mall है Corporate घराने किस तरीके से आपको विज्यापन का एजेंट बना देते हैं उसकी यह तस्वीर हैं हम आपको बारी-बारी से दिखा रहे हैं दोना तरफ देखिए Max का full promotion यानि कि याद कीजिए कुछ समय पहले जब आप बजार जाते थे तो देखा होगा आपने की जो छोटे व्यापारी होते थे कपडों के व्यापारी वो आपसे कोई थैलों की कॉस्टिंग नहीं लेते थे आपको बकाइदा थेला देते थे और कपड़े आप इसमें आराम से लिया सकते थे आशीश आपने भी इस चीज को महसूस किया होगा लेकिन जब से ये corporate घराने आये हैं तो उन्हें परियावरान सरक्षन के नाम पर सोशल रिस्पॉंसिबिलिटी के नाम थे कागच के इन्होंने थेले शुरू किये और उसके बाद उसका चार्ज कस्टमबर से लेना शुरू कर दिया और उसके बाद देखे विज्ञापन किस तरीके से हो रहा है ले जाएंगे उसका भी हमारे पास बिल है इसमें मैक्स में अगर बताएंगे आशिश की कितने रुपे का दिया है यह थेला तो थोड़ा सा कस्टमबर को बताने में आसा नहीं होगे यह पांच रुपे का थेला है चलिए अगले मैं आता हूँ रिलाइंस ट्रेंड यह रिलाइंस ट्रेंड है रिलाइंस ट्रेंड अजमेर के बाइसकोप मॉल में है रिलाइंस ट्रेंड का यह पूरा बैग है आशिश रिलाइंस ट्रेंड गए हैं देखिए बैग बहुत अच्छा दिया है यह भी सोचल डिस्पॉंसिटी अपनी पूर अपनी ट्रेंड का ना प्रचार भी करवा रहे हैं और यह मैला का भी प्रचार फ्री में ले रहे हैं मुझे लगता है इस मैला को भी जाना चाहिए जिसमें अपनी पोटो लगाने की पैसे दिये हैं रिलाइसमें ने दिये हैं पता नहीं लेकिन हो सकता है कि इसको मैला को पत ये सात रुपे में थेला देया. वीमार्ट नया बजार में digना, बीमार्ट आणी अपना प्रोमोशन थे हैं 5 रुपे का बैक दे अखर. वाक्या हुआ जब हम मिलने के लिए गए हमने बात करी तो मैनेजर ने ऐसे पूछे हम से क्या हो गया इसके अंदर हम देते हैं ठीक है मैनेजर ने का कि बीमार्ट के कंपनी को उन्होंने लिग दिया है बड़ा ताज्यू वाला कॉप्रोइट गरानों का मैंने फैसला पैली देखा कि कोई मैनेजर कंपनी को ये मैसेज दे रहा हो कि मैंने बता दिया है कंपनी को कि इस तरीके से बैग देना इंभी करेंगे आफ इसकेलिए भी जाएंगे उसके साथ ही साहेघे है बिल हम ने यहां पर मौजूद रखे हैं उसके साथ-साथ हम पेंटरलूम शोरूम भी गए ते आधित्य बिडला गुरूप का स्टोर है ये भी सिटी स्कोर मौल अच्मिर में है जहां पर हमें जो स्टोर के इंचार्ज पर वो हमें नहीं मिले उन्होंने हाला कि उनके वहाँ पर एक इस तरकी की पॉलिसी बनी हुई है कि जब आप भी देंगे तब ही आपको बैग दिया जाएगा लेकिन उस बैग की भी एक तरह कीमत है और उस कीमत के साथ साथ उस बैग के ओपर भी पेंटरलूम का जैसे रिलाइंस है जब तक आपको प्रोजेक्ट नहीं खड़िते हैं जैसे पेंटरलूम की पॉलिसी है ठीक ऐसे ही एपल की पॉलिसी है इन तमाम जितने भी यह कॉपोट्स घराने हैं जिनके स्टोरस अजमेर में हैं बिग बजार, ्धी मार्ट, LINE STRENE, MAX, वी मार्ट, विशाल मेगा मार्ट यह आखरी एक और रह गया है विशाल मेगा मार्ट ने उसके बाद आप देखिए कि विशाल मेगा मार्ट ने अपनी पॉलिसी को बदला और बैक के स्ट्रक्चर को यानि कि विग्यापन नहीं किया हाना कि एक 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 जो स्ट्रीप पकड़ने की उस पर जरूर लिखावा विशाल मेगा मार्ट अब इसके उपर कोई कानूनी उब् लेकिन जितना अभुकताओं को अधिकारों के बारे में हम पड़ पाए हैं उसमें हमें ये समझ में आया है कि जब भी कोई ऐसा व्यापारी कर रहा हो ठीक उसी तरीक से थोड़े टाइम पहले अगर हम जाये थोड़े से वक्त पहले जब कपड़े खरीदने के लिए हम जा दी है लेकिन अभी जो कॉप्याट घराने इस पक्त तर्जमेर में स्टोर्स अपने चला रहे हैं वो तमाम स्टोर्स इसी तरीके से अपना विज्यापन कर रहे हैं विज्यापन एजेंट गराऐकों को बना रहे हैं यानि की सीधे तोर पर आपको मूर गरे आम से पैसे ले 3 रुपे केवल केरी बैक के लिए गए थे और 9,000 रुपे का हरजाना उबोगता को दिलाया गया था उबोगता फर्रम ने माना उस चीज़ को कि इस तरीके से आप विज्यापर नहीं कर सकते अगर आपको पर्यावरन का इतना ही खयाल है तो कस्टमर्स को गराग को आप तो कि अच्छे अच्छे एसी स्टोर्स का दिखा कर रहे हुए हमें एक तरसे हमसे चार्जिस ले रही हैं और एक तरह से उबोगता के हितों का हननन कर रहे हैं खयर यह मुही में अभोगता मंच हमने तयार किया है आपकी किसी भी तरकी की शिकायत चाहें आपका भी कोई electronic item खरीदें, वहाँ पे आपको किसी shop skipper से अगर problem हो रही है, उसमें कोई आगर आपको परिशानी समस्क्या है, दिक्कत होती है, तो आप हमें बताएं, हमने को बोगता मनस तियार किया है, आप सीधे Mtv India के WhatsApp नमर पर हमें अपनी शिकायत समस्क्या बता सकते है हमारे office आप बता सकते हैं, Google पर Mtv India को search कर सकते हैं, हमारा WhatsApp नमर 8875345345, मैं दुबारा repeat कर देता हूँ, 8875345345, यह हमारा WhatsApp नमर है, आप इस पर शिकायत अपनी रिटर्न में दे सकते हैं, कि पर एक निवेदन है कि WhatsApp कॉल ना करें, क्योंकि बहुत सारे बल्क में कॉल्स हमा आप चाहें तो हमारे दफ्तर आकर Mtv India के studio आकर आप अपनी समस्या को बता सकते हैं, जिससे कि हम जो शॉप्स की पर है और बोगता के साथ तालमेल बैठा कर या तो आपकी समस्या अदालत के भार ही सॉट आउट कर दें, या फिर उसे हम consumer court तक ले जा सके हैं, इसके लिए ह आज हमने आपको बताया कि इस तरीके से corporate घराने आपको इस तरीके से आपको विज्यापन एजेंट बना कर पैसे भी आप से लेकर विज्यापन एजेंट आपको बना देते हैं, जिसका फाइदा सीधे corporate घरानों को होता है बजाए आपके देखिये, इसमें यह होता है कि कोईब विक्रेता को केरी बैग भी साथ देना होता है कानून यह कहता है कि कोईब विक्रेता अगर किसी चीज का पैसा वसूल कर रहा हамен तो इसमें अपना विज्यापन वो खुद नहीं कर सकता है जैसे हम जाते हैं किसी स्टोर में मान लीजिए कि मैं एक उधार में देता हूँ डी मार्ट हुआ या विशाल मेगा मार्ट हुआ या हम जाते हैं वो पांच उर्पे केरी बैक के हमसे लेते हैं लेकिन उस पे वो अपना विग्यापन भी करते हैं यानि एक बोक्ता से पैसा वसूल करके वो अपना विक्याबन कर रहे हैं उससे भी हमार से कमाया जा रहा है तो यह निश्चित रूप से एक बोक्ता अधिकारों का तो उलंगन है यह और बोक्ता कानून का तो खुले आम उलंगन है मैं कुछ दिन पहले डी मार्ट इस्टोर गया था मैं अक्सर वहाँ से समान लेता हूं तो इस बार मैंने कुछ पर्चेजिंग जादा हो गए यह मैंशा मैं अपना बैग लेकर आज अब सामान लेने जाते हैं तो निश्चित मिले गए तो लेकिन कैरीबैक पर भी विग्यापन खुद्गा देरे हैं। तो उन्सुना हो गया। क्योंकि मैं कुछ एक। परिवात दायर किया। और उन्होंने उसको प्रहमेफिशंना मानते वें कि एए ठीक है परिवात। आज डीमाट को नोटिस जारी किया है। उसमें चार जून को इनको नोटिस जारी करते हुए चार जून को इनको तलब किया है कोट में कि इस परिवाद के अपना जवाब दें कि आपने क्यों केरी बैक के पैसे इस तरह से लिये हैं आपने स्टोर्स वाले अगर पैसे लेकर आपको बैक देते हैं तो इसे परचार का ही एक तरीका माना जाएगा जो कि भोक्ता सरक्षण अदिनियम का खुला उलंगन है हर कंपनी की जिम्मेदारी है कि वो भोक्ताओं को केरी बैक मुफ्त में दे क्योंकि अगर हम को समान खरीते हैं तो उसे ऐसे हाथ में तो ले जा नहीं सकते तो बैक देना कंपनी की जिम्मेदारी है फिर जब हम इतना समान खरीद रहें तो दुकानदार की एक जिम्मेदारी भी बनती है उसके लिए पैसा लेना बिलकुल गलत है खेर आपको बता दें कि डीमार्ट को शुकरवार को ही जिला उब्वोक्ता सरक्षर मंच ने सिवा में कमी और अनुचित व्यापार व्यवार का दोशी मानते हुए एक नोटिस जारी किया है हमें लगता है कि कम्पनियों को बोगताओं के अधिकारों के हनन लोकने के लिए कोर्ट के आदेश के साथ साथ लोगों की आपतियों की भी बहुत जरूरत है अगर लोग शोरूम में जाकर ये पूछना शुरू करेंगे कि वो कैरी बैक देते हैं या नहीं और किस कोस पर देते हैं और इसी आधार पर शॉपिंग करेंगे तो कम्पनियों के व्यापार पर असर जरूर पड़ेगा और अब सबसे बड़ी बात इन तमाम स्टोर्स पर उगवोकताओं के अधिकारों के लिए जो मैनेजर टाइप के लोग होते हैं वो तो जवाब भी नहीं देते हैं लेकिन अब इन सबकी जवाब दे ही कैह होगी क्योंकि MPTV इंडिया वोगताओं के अधिकारों के लिए वोगता मंज तयार किया है जिसमें आपके अधिकारों के लिए कंजूमर एक्सपर्ट तरून अगरवाल हमारे साथ हैं आपके पास वोगताओं से संबंदित कोई भी परेशानी या शिकायत हो तो हमें हमारे वोट्सप नमर पर आपकी शिकायत हमें बेज सकते हैं जिससे कि आप वोगता मंज तक उसे ले जा सके हो और आपको नियाय दिलाने का एक प्रयास कर सके हैं मैं MTTV इंडिया के माध्यम से सभी अजमेर वासियों से यह अपील करना चाता हूँ कि हमारे वोगता संदक्षन अधीनियम 1986 के अंदर वोगतां को बहुत रहत अधिकार दिये गए हैं उनके सुरक्षा के लिए उनके अधिकारों के संदक्षन के लिए समय समय पर नए नए उसमें एडिशन होते हैं ने कं से पirosते अधिकार के संदक्राइब करना है त्वोगता संदक्षन हो भिल्गता माँन पाउनSON के संदक्षन कहाईत तो वा NTT इंडिया से संपर कर सकता है या मेरे से भी संपर कर सकता है ताकि हम इन कोर्परेट हाउस के खिलाब जो चलाए जा रहे ही मुहिम है उसमें भागीदारी निवास सकें और अधिकारों का संडेक्शन कर सकें हमारे कर सकता है